हेलो एवरीवन, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो स्वागत है आपका सानवी ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर गाजर का हलवा का रेसिपी लेकर आई हूँ। तो ये बहुत ही मतलब जल्दी बन जाने वाला रेसिपी है। तो चलिए देखते हैं, इसे बिना घी से हम बनाएंगे। ये देखिए, मैंने काट कर रख लिया है धोकर इसको। तो यहाँ पर मैंने एक गैस पर कुकर बैठा दिया हुआ है और इसमें दो बड़े चम्मच इसमें घी ऐड कर रहे हैं हम। और इसी के साथ दो तीन हरी इलायची मैंने कूट लिया था, तो इसमें ऐड कर लेंगे कुकर में। और ये गर्म हो गया है, तो इसमें मैं सारा जो गाजर काट कर रखी थी उसको खड़े गाजर, सारे गाजर को हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो आपको, आप इसे कोई भी शेप में काट सकते हैं, बड़ा छोटा। कुकर में बस दो से तीन विसल लगा देंगे, ये पूरा अच्छी तरह से गल जाता है, सीन जाता है। तो मैंने इसे थोड़ा पतला पतला स्लाइस में काट दिया था, मुझे अच्छा लग रहा था काटने में, तो बस इसे काटते गई। और इस इसमें देखिए, मैंने एक छोटी कटोरी से एक कटोरी दूध इसमें मैंने ऐड किया हुआ है। और इससे ज़्यादा मैं इसमें दूध नहीं डालूंगी, नहीं तो इसमें दूध डालने से क्या होगा कि पूरा ऊपर से आकर ढक्कन उक्कन में सब लग जाता है। तो ये देखिए, ये हो गया है। दो से तीन विसल मैंने लगा दिया था। देखिए कितना बढ़िया से मतलब गाजर मैसी हो गया है। इधर मैं मैश करके आपको दिखा रही थी, बहुत गर्म था इसलिए मैं <laughs> नहीं कर पा रही थी। ये हो गया है। और इधर मैंने गैस पर एक कढ़ाई बैठा दिया था, तो इसमें मैं सारे गाजर को पलट लिया है मैंने। और ये एक मैसर से लेकर इसको सारे गाजर को हम मैश कर लेंगे। और ये बहुत अच्छी तरह से मतलब मैसी हो जाता है। आप इसको कोई बड़े चमचे से भी इसको मैश कर सकते हैं, या फिर आप इसे बस दाल वाला कलछी आता है उससे भी आप मैश कर सकते हैं। बहुत अच्छे से मैश हो जाता है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने सारे को मैश कर लिया है। अब अब हम इसमें दूध ऐड कर रहे हैं। तो एक गिलास मैंने दूध ऐड कर दिया हुआ है और एक गिलास मैं और इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। दो गिलास टोटल मैंने दूध ऐड किया है। तो अब हम इसको बस अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे और ऐसे ही हम चलाते जाएंगे। गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे ताकि ये हमारा जो दूध है ये उबाल आ, उबाल जल्दी से आ जाए। और ये इसे हमें सुखाना भी है, इसमें रबड़ी बना देना है इसमें इसका। तो ये देखिए कितना जल्दी सूख गया है ये दूध। इसे हमें गैस का हाई फ्लेम पर बस चलाते जाना है। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा काजू बादाम और किशमिश लिया था, तो इसमें मैंने ऐड कर दिया हुआ है। और यहाँ पर ऑरेंज फूड कलर मैंने एक पिंच यूज किया, इसमें ऐड किया है। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप इसे अगर आपके पास ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। तो मैंने बस इसे कलर के लिए थोड़ा सा यूज किया था। ये देखिए, इसको ऐसे अच्छे तरीके से हम चलाते जाएंगे। और यहाँ पर मैंने चीनी ऐड किया हुआ है। तो जितना हमें मीठा चाहिए उसके अकॉर्डिंग हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो मैंने तो मैंने इसमें हाफ़ कप चीनी ऐड किया हुआ है। गाजर तो पहले से मीठा होता है और ये पतला पतला गाजर था, ये बहुत मीठा लग रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा कम ही चीनी यूज़ किया है। तो बस हम इसको हम ऐसे ही चलाते जाएंगे और इसे हम सूखा कर लेंगे, मतलब सुखा लेंगे इसको। तो ये देखिए अच्छी तरह से सूख चुका है। बस इसे थोड़ा सा और हमें पकाना बाकी रह गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग को हमारा ये गाजर का हलवा बनाने का अगर ये पसंद आया होगा रेसिपी तो आप लोग प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये देखिए अच्छे तरीके से हमारा ये गाजर का हलवा रेडी हो चुका है, सूख चुका है। अब इसको हम उतार लेंगे। ये देखिए पूरा अच्छी तरह से ये ड्राई हो गया है, बहुत ही टेस्टी बना था। तो फ्रेंड्स, तो आप लोग भी इसी तरह से गाजर का हलवा बनाकर खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही टेस्टी बना था। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।